असलाम अलेकुम इल्म की शमा में आज में आप लोगों के लिए हच्प के तमाम जितने भी लोग हच्पर जा रहे हैं उन सब के लिए एक बहुत ही एहम और कारामद वीडियो लेकर आई हूँ कि जिसमें इतनी इंफोमेशन है कि अगर आपने ये वीडियो पूरी देखी तो आपको वहां कोई परिशानी नहीं होगी और ये वीडियो आप एंड तक देखें इसके एक एक लम्हे में आपको बहुत सारी मालूमात मिलेंगी और अगर इसका एक पॉइंट भी आपने मिस कर दिया तो आपके लिए प्रॉबलम हो सकती है अच्छा इसमें मैं आपको सब टेकिर हासिल करें वरना आपकी निश्ट मनसूख कर दी जाएगी अगर आपने प्रोग्राम के मताबिक फ्लाइट में सफर ना किया तो आप हच पर ना जा सकेंगे इसके इलावा आपको जहास और बिल्डिंग का किराया भी वापिस ना होगा फ्लाइट में तबदीली की दर्खास किसी भी सूरत में काबिले कबूल ना होगी अपने ग्रूप लीडर से राप्ता जरूर कर लें आप हाजी कैम के बाहर भी ठहर सकते हैं और दूर दरास के इलाकों से तालुक रखने वाले हाजी कैम में भी कयाम कर सकते हैं लेकिन आपको हच ट्रेनिंग में जरू शिर्कत करना होगी आपको परवाज से तकरीबन चार घंटे पहले अपने जरूरी सामान के साथ एरपोर्ट पहुशना लाजमी होगा उमीद हैं आप हच के दौरान कयाम की जरूरियात के मताबिक जरह मुबादला का इंतिजाम कर चुके होंगे जिसकी रवानगी से कबल ह आजी कैम्प में पासपोर्ट के हसूल के वक्त तदिक भी की जाएगी खवातीन के लिए दो अदद अबाया लेकर जाना और कयाम के दौरान अबाया पहनना लाजमी है अबाय का कलर कोई भी हो सकता है लेकिन अबाया लाजमी है तीस किलो वजन तक एरलाइन कोई किराया व अजाज़त होगी सामान पर शनाक के लिए अपने तफसीली कवाइफ का इंदराज इंतहाई जरूरी है तमाम हजजाज अपने सामान की हिफाज़त के खुछ दिमेदार है विजारत मजभी अमूर या कोई इसका कोई भी इदारा सामान की गुमशदगी का दिमेदार ना हो पांच लीटर जमजम की बोतल मोहिया कर दी जाएगी आपको ताकीद की जाती है कि मशीन वीडेबल बैनल अक्वामी पासपोर्ट और नादरा का जारी करदा कम्पुटराइज शनाक्ति कार्ड अपने साथ जरूर ले कर जाएं वरना आप हच पर ना जा सकेंगे अपने सा जरूरी काख़ाद मसलन टिकेट पासपोर्ट वीजा की फोटो कॉपी भी रख लें एहतियातन हर डोकिमेंट की तकरीबन पांच से जादा कॉपी अपने साथ अपने अलग-अलग बैग में रखें ताके मसला ना हो मजीद बरा हाजी केंप में आते वक्त वाजबात हज ज आएंगे तो अपने साथ औरिजनल रसीड जो आपने बैंक में जमा कराते वक्त आपको मिली थी वो और छे अदद तसावीर साथ लेकर जरूर आएं क्योंके वो इन तस्वीरों को अटेच करेंगे और ये तस्वीरें आपको वहां काम आएंगी आप अपने सूट केस और दस्ती बैक पर अपना नाम पता फोन नमबर हच दरखास नमबर बिल्लिंग नमबर और मक्तब नमबर और पासपोर्ट नमबर जरूर दरज करें आप से गुजारिश है कि आप गरदन तोर बुखार की वैक्सीन और टीके फ्लाइट से 10 रोज कबल हाजी कैम से जरूर लगवाएं इन टीकों के बाद हलका बुखार होने का इत्माल होता है इस तरहां पोलियो वैक्सीन के कत्रे पीना भी लास्मी है इन तमाम वैक्सीन का साडिफिकेट लेकर अपने पास महफूस करें और हो सके तो इसकी कोडिंग प्लास्टिक कोडिंग कराकर अपने पास रख लें ये साडिफिकेट साओधी हुकाम एरपोर्ट पर भी चेक करेंगे आपको हाजी कैम्प में एक शनाक्ती लौकिट दिया जाएगा जिसको पहनना लाजमी होगा ताकि गमशुद्गी की सूरत में आपको रहनमाई मिल सके अपनी टिकेट को पासपोर्ट में मत रखें जो के वहां जमा कर लिया जाएगा यानि आप अगर टिकेट को पासपोर्ट के साथ रख लेंगे तो वापसी की टिकेट आपकी पासपोर्ट के साथ वहां जमा हो जाएगी और फिर आप वापसी के लिए खुआर हो जाएगे लियाज़ आप पासपोर्ट को अलग और टिक्टों को अलग रखें हुच्जाज कराम को इदायत की जाती है कि वो अपने साथ ऐसी अद्वियात और मन्शियात हरगी जना लेके जाएं जो के सौधी अरब में ममनू है उमीद है आपको मेरी ये खास मालूमात जरूर काम आएंगी और आपने इन से बहुत कुछ सीखा होगा और बहुत इहतियात बरते हैं ये सफर आपको बहुत सारे फाइदे पहुचाएगा लेकिन अगर आपने थोड़ी सी एबद इहतियाती की तो बहुत सारे नुकसान का भी अंदेशा है दौाओं में मुझे बहुत याद रखिएगा अल्ला निगहबान